सब्सक्राइब करें जोती से स्पेस चैनल को और बेल को दुबाईए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमाशकार दोस्तों आपका स्वागता हमारे चैनल में तो आज कि इस वीडियो में हम जानने वाले हैं पांच ऐसी रिखाओं के बारे में अगर उनमें से कोई भी एक रिखा आपके हाथ में है तो आपके लव मेरिज के चांसेस बढ़ जाते हैं हो सकता है आस तक आपने सिर्फ हर्ट लाइन को ही देखा हो लव मेरिज का पता करने के लिए पर जुरूरी नहीं है कि हर्ट लाइन आपके हाथ में वैसी ही हो तो इसलिए खास तोर पर आज ये वीडियो बनाए गई है प्रोपर जानकरी के लिए वीडियो आखर तक देखते रहेगा शुरूरात कर देंगे आपके एक लाइक के साथ आपका ज़्यादा समय नहीं लेते हैं आईए शुरू करते हैं जरूरी सूचना अगर आपको कमेंट्स में कोई अपना नंबर दे रहा है कंसल्ट करने के लिए तो करिपया ना करें क्यूंकि हमसे कंसल्ट करने का सिर्फ एक तरीका है इंस्टाग्राम जिसका लिंक आपको हमेशा हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा तो शुरूरात करने से पहले जैसे के आपको हर वीडियो में बताते हैं कि अगर आप लड़के हैं तो अपने राइट एंड में अगर लड़की हैं तो अपने लेफ्ट एंड में इन जानकारी को देखिएगा शुरुआत करेंगे पहले हार्ट लाइन से अगर आपने हमारी पहले की वीडियोस देखी है तो आप अच्छी तरह से जानते होंगे कि हर जर रेखा कैसी होती है और कहां होती है पर अगर आप पहली बार देख रहे हो तो ध्यान से देखना जब आपके हाथ में रेखा चली जाए गुरु परवत पे कुछ इस परकार गुरु परवत जिसे ब्रस्पती परवत भी कह देते हैं और ये उपरा हुआ हो इसको पता करने का क्या तरीका है दूसरे हाथ के अंगूटे से दबा के देख लेना अगर इस परकार से रेखा है और ये है हर्ट लाइन तो दोस्तों आपके लव मेरेज के चांसेश बढ़ जाते हैं और वो कैसे पहली बार में नहीं दूसरी बार में नहीं तो तीसरी बार में रिष्टा पक्के होने के चांसेश जादा रहते हैं पर पहली और दूसरी बार में क्यों नहीं क्योंकि बाधाईं आ सकती हैं बाधा कैसे घर वाले जल्दी ना मानना तो उसकर लिटिड भी एक रेखा है अगर इसमें से एक छोटी रेखा डिवाइड होके चली जाए शनी और गुरू परवत के बीच में तो दोस्तो निश्ची कैसे रहेंगे क्या आपके साथ ज़्यादा प्यार रहेगा और क्या वो सपोर्ट करेगा आपको हर काम में तो उसके लिए देखिए बुद्ध परवत को तो यहां पर अगर कोई रेखा हार्ट लाइन के और जुकी हुई है हो सकता है एक से ज़्यादा रेखा हो पर जो सब से लंबी वाली रेखा होगी और वो जुकी हुई है हर्ट लाइन की और तो दोस्तों जो मैंने आपको बाते बताई वो सब सच साबित होंगी आने वाले फ्यूचर में इसके बाद शुकर परवत जो बनता है अंगूठे के नीचे इस वाले एरिया में तो यहां से हम क्या जान सकते हैं कि आपकी मेरिड लाइफ कैसी रहेगी जगडा तो नहीं होगा या फर मनमटाव तो नहीं होगा आपकी फैमिली और आपके पार्टनर के बीच में अंडिस्टेंडिंग कैसी रहेगी तो उसके लिए सबसे पहले देखिए अगर रेखाएं उपर की और ज़्य में बहुत अच्छी understanding रहने वाली है और यही सबसे ज़्यादा जूरी होती है जिस वज़े से आपकी आर्थिक स्थीती भी सही रहेगी और प्यार बना रहेगा आपके हर family member के साथ और इससे ज़्यादा आपको क्या चाहिए पर अगर यह रिखाई नीचे की और ज़्यादा है लेटी हुई रिखा है और गहरी है तो दोस्तो जो मैंने आपको बताया इसका उल्ट होने वाला है त्याने में रखिएगा इस बात को last but not the least मंगल रिखा जो निकलती है मंगल परवत से और हट लाइन के साथ है तो दोस्तो आप शोट अंपर वाले हैं आपको जल्दी गुसा आता है हो सकता है आने वाले समय में आपके पार्टनर के साथ आपके मत बेद रहें और कोई विचार धारा ना मिले तो जगड़ा भी हो सकता है तो दोस्तो अपने मन को शांत रखें पार्टनर के साथ अगर आपको मैरिड लाइफ सक्सेसफुल बनानी है तो इस चीज़ को ध्यान में रखना जरूरी है एक बात को हमेशा याद रखेंगा दोस्तो मैरिड लाइफ में छोटे मोटे जगड़े हो जाते हैं ये नॉर्मल बात है पर अगर वो हद से ज़्यादा बढ़ चुके हैं तो आप में या आपके पार्टनर की तरफ से कोई ना कोई कमी है उस पे ध्यान करें उसको सुधारें अगर आपको मैरिड लाइफ सक्सेसफुल बनानी है क्योंकि जिम्मेवारी दोनों की बराबर होती है हम अपनी जिम्मेवारी दूसरे पर नहीं ठौब सकते तो दोस्तों अगर आपने यहां तक इस वीडियो को देख लिया है सबसे पहले तो आपका धन्यवाद और अगर इन रिखाओं में से एक भी रिखा आपके हाथ में है तो लव मेरीड के चांसिस हैं और अगर तीन रिखाएं हैं तो भाई सोने पे सुहागा है आपकी मेरीड लाइफ बहुत अच्छी होने वाली है उपर से अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट या सवाल रहे गया हो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं वीडियो पसंदा ही हो तो लाइक कर देना शेर कर देना अपने दोस्तों के साथ शोशल मीडिया पर सब्सक्राइब करना बिल्कुली मत भूलिएगा मिलेंगे नेक्ट टोपी के साथ नेक्ट वीडियो में तब तक मुझे इजाज़े दीजिए नमस्कार